नमस्कार, स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप लोग अपना बेहद खास कार्यक्रम ज्योतिष ज़रा हटके। मैं हूं आपके साथ आपका Astrofriend Santosh Santoshi. आप मित्रों में से बहुतों के कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स आते हैं, प्रतियोगी परीक्षाएं बारहवीं के बाद तो जैसे बाढ़ सी आ जाती है और ग्रेजुएशन के बाद नौकरी पाने की जद्दोजहद में आप सब बहुत सारी प्रतियोगी परीक्षाओं को फॉर्म भरते हैं, एग्ज़ाम देते हैं और उसके साथ जोड़ते हैं अपने आप को। आज आप सब विद्या और नौकरी चाहने वालों के लिए, विद्यार्थियों के लिए और प्रतियोगी परीक्षाओं की जो तैयारी कर रहे हैं वो भी विद्यार्थी ही हैं। वो एक प्रोफेशनल विद्या चाहते हैं, उस विद्या को वर्जित करके वो अपनी आजीविका को सेट करना चाहते हैं। और एक होता है एकेडमिक, जो दसवीं बारहवीं और जो ग्रेजुएशन दे रहे हैं ऐसे बच्चे, और ठीक उसके बाद बीटेक, इंजीनियरिंग आदि में एडमिशन लेने के लिए क्लैट, गेट और क्या क्या एग्ज़ाम तमाम होते हैं, नेट, जेआरएफ वगैरह, दुनिया भर का सीए, बहुत सारे बच्चे, उन सारे लोगों के लिए मेडिकल की तैयारी करते हैं, उन सब के लिए गायत्री मंत्र का एक अनोखा प्रयोग हम बताने जा रहे हैं। अगर आपका वास्ता किताबों से है तो यह शो आपके लिए है। अगर आप किताबों के साथ अभी अपने आप को कनेक्ट करके रखे हैं, जोड़े हैं, तो यह कार्यक्रम आपके लिए है। किताबों के माध्यम से आप अपने जीवन में कैरियर को एक दिशा देना चाहते हैं तो यह कार्यक्रम आपके लिए है। सबसे पहले माँ गायत्री के मंत्र का प्रयोग हम बताएं। एक बार हमारे साथ गायत्री मंत्र का उच्चारण अवश्य कर लें आप लोग। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। माँ गायत्री को ध्यान में रखें, उनका चित्र बाईं तरफ हमारे देख सकते हैं आप लोग, बाईं दाईं देख लीजिएगा। प्रयोग हम बताएंगे, कैमरे से हो सकता है दायां भी दिख जाए, हाँ दायां ही दिखेगा। <clears throat> समझना कैसे है, समझना कैसे है, गहराई कैसे लानी है, इसे देखिए। प्रयोग कैसे करना है इसे भी समझिए।
एक भोजपत्र लेना है। ये थोड़ा सा कठिन लग सकता है आप लोग को। भोजपत्र, भोजपत्र क्या होता है ये आप लोग इमेज पे जाकर गूगल पे सर्च करिएगा, क्योंकि ऐसे हम बता क्या पाएंगे। B H O J P A T R ये भी डाल सकते हैं, भोजपत्र, B H O J P A T R ये भी डाल सकते हैं। ऐसा ही एक भोजपत्र आपको प्राप्त करना है। स्क्रीन पर भी आपको दिख रहा होगा भोजपत्र, ऐसा ही कुछ होता है भोजपत्र। इस भोजपत्र पर एक गायत्री मंत्र हल्दी और शहद मिक्स करके लिक्विड बनाकर उससे लिखना है। लिखने के लिए तुलसी की लकड़ी ले लीजिएगा, तुलसी की पौधे से छोटी सी एक लकड़ी तोड़ लीजिएगा, काट लीजिएगा, निकाल लीजिएगा। पुरानी तुलसी के पेड़ से छोटा सा एक टहनी माँ को प्रणाम करके ले आइएगा, धुल लीजिएगा और इसी से उस भोजपत्र पर गायत्री मंत्र देख देख कर एक बार लिख लीजिए। इसके बाद इस भोजपत्र को आप एक पीले कपड़े में बांध लीजिए, एक ताबीज जैसा तह करके पीला सा कपड़ा, भोजपत्र मोड़ के इतना छोटा हो जाएगा, सुखाना उखाना नहीं, मोड़ कर और पीले कपड़े में बना करके एक पूरा पीले कपड़े को एक ऐसे छोटा सा टुकड़ा टाइप का बना लीजिएगा। अब इसे तीन दिन लगातार अखंड दीप से एनर्जाइज करिए। इसके सामने घी का दिया जला दीजिए और वो दिया तीन दिन तक बुझना नहीं चाहिए। अगर बुझ जाए तो वहम ना पालिए, फिर से जला दीजिएगा। तीन दिन पूरा हो गया, चौथी सुबह, चौथी सुबह तीन दिन पूरा होना है। जब चौथे दिन का आरंभ होगा उस सुबह स्नान के बाद 108 बार गायत्री मंत्र का पाठ करके इसे लेकर मस्तक से लगाइए और अपने पास रख लीजिए। स्कूल बैग में रख सकते हैं, कॉलेज बैग में रख सकते हैं, किसी किताब के अंदर रख सकते हैं, अपने बटुए में भी रख सकते हैं, लेकिन पवित्र रहना चाहिए। इसे लेकर आप लैट्रिन पेशाब के लिए बाथरूम में नहीं घुस सकते। ये आपके टेबल पर भी हो सकता है जहां आप स्टडी करते हो।
किसी प्लेट में, कटोरी में ऐसे ही कपड़ा रख दीजिए और फिर इसे पूजा स्थान पर रख सकते हैं। 24 घंटा लेके नहीं रहना है। ये हमेशा के लिए हो गया शिक्षा से संबंधित गायत्री मंत्र का एक महातंत्र, महाप्रयोग। कोई भी कर सकता है, किसी से भी करा सकते हैं। बच्चा किसी भी तरह से आपका पुस्तक से भाग रहा है, विद्या में मन नहीं लग रहा, आप देखिए इसको करके अनोखा लाभ होगा। माँ गायत्री की महिमा अपरंपार है। मंत्रों में कामधेनु कहा जाता है, विद्या और बुद्धि की देवी है ये। हर तरह से आपके अंदर शुभत्व को देने वाली माँ गायत्री है। उम्मीद करते हैं कि इस कार्यक्रम को आप जरूर पसंद करेंगे और लोगों से साझा भी करेंगे, शेयर भी करेंगे। हमें अनुमति दीजिएगा और मुलाकात कर सकते हैं लखनऊ में 10 तारीख। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, श्री राधे।